नमस्कार बोलते तारे आप देख रहे हैं आपकी साथ मैं हूँ सुना लिठाकुर। माता लक्षमी माता संतोशी दोनों की पूजा का विधान है। संतोशी व्रत की कथा सुननी चाहिए और उन्हें भोग लगना चाहिए। प्रसाद बातने के बाद व्रती एक समय का भोजन कर सकती है परन्तु खटा खाने से परहेच करना चाहिए। और चलिए राशी फल के तरफ रुख करते हैं और शुरुआत करते हैं मेश राशी से। खर्चों को नियंतरन में रखने का प्रयास करें आज आप अपना बजट भी बना सकते हैं जो आगे चल कर आपके लिए लाफ दायक सध होगा। पर नियंतरन रखे। आप जानेंगे व्रेश राशी वाले जातकों का लखी नंबर कलर क्या है आपका लखी नंबर तीन है लखी कलर आपका गुलाबी है। मिथुन के बाद बात करते हैं करक राशी की। नौकडी में प्रतिष्ठा में व्रिद्धी होगी और आपके काम को सराहा जाएगा। व्यपार में भी नए समझोते होंगी जिसका रण मन खुश रहेगा। चले अब करक राशी वाले जातकों का लखी नंबर कलर जान लेते हैं। आपका लखी नंबर आठ है लखी कलर आपका ग्रे है। और अब बात करेंगे करक के बाद सिंग राशी की। किसी मांगली कारे में धन खर्च होगा और उसका लाव भी आपको मिलेगा। घर में किसी चीज को लेकर आपसी पड़े में बढ़ोतरी होगी सिंग राशी वाले जातकों का लखी नंबर तीन है लखी कलर आपका महरून है और अब बात करते हैं सिंग के बाद कन्या राशी की काम में परिश्रम अधिक करना पड़ेगा लेकिन उसका लाव भी साथ के साथ मिलेगा जिस कारण प्रसनता होगी परीवार के साथ मेel जोल और बढ़ेगा फ्यले कन्या राशी वाले जातकों का लखी नंबर कलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर साथ है लखी कलर आपका आसमानी है और अब बात करते हैं तुला राशी की नीजी नौकडी में है तो किसी बात को लेकर तनाव रहेगा और आपका मिमन नहीं लगा पाएंगे बिजनस में भी कोई डील अटक सकती है तुला राशी वाले जातकों का लखी नमबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर 4 है लखी कलर आपका संत्री है तुला के बाद बात करेंगे वरिशक राशी की आईसे अधिक खर्चे होंगे जो आपकी परिशानी को और बढ़ा देंगे ऐसे में बेबजा के खर्चों पर नियंतरन करे और जहां आवश्रक हो वहें खर्च करे प्रिशक राशी वाले जातको का लक्की नंबर अकलर जान लेते हैं आपका लक्की नंबर दो है लक्की कलर आपका हरा है और आप बात करेंगे धनु राशी की आपके विरोधिया आपका नुकसान करने का प्रयास करेंगे लेकिन यदि आप सूजबूज से काम लेंगे तो वे आपका कुछ भी नहीं बिगार पाएंगे इसलिए सतर्क रहिए धरुण राशी वाले जातकों का लखी नंबर 6 है लखी कलर आपका श्वेथ है और अब बात करेंगे मकर राशी की शाम के समय किसी अंजान व्यक्ति से बहस हो सकती है ऐसे में वेर्थ के जगरों में पढ़ने की बज़ाय अपने काम पर ध्यान दे भाई बहन के साथ रिष्टों में मजबूती आएगी चले मकर राशी वाले जातकों का लखी नंबर कलर जान लेते हैं आपका लखी नंबर 9 है लखी कलर आपका स्लेटी है और अब बात करेंगे कुम राशी की परिवार के किसी कारिक्रम के कारण यात्रा पर जाने के योग है शहर से बाहर जाना भी हो सकता है ऐसे में पूरी साफधानी बड़ते और बाहर का कम से कम खाए फिलेकुम राशी वाले जातकों का लखी नमबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर साथ है लखी कलर आपका केसरी है और अब बात करेंगे अंतिम राशी मीन की आज के दिन किसी प्रकार का जोखिम ना ले क्योंकि यह आपके लिए शुब नहीं रहेगा किसी से अन्बन भी है तो आज के दिन शांत रहे और बात को बढ़ने ना दे मीन राक्षी बाले जातकों का लखी नमबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर पाँच है लखी कलर आपका नीला है बोलते तारों में फिल हाल इतना ही नमस्कार